राधे राधे फ्रेंड्स, मैं लेकर आई हूँ आज चने की भाजी की बहुत ही लजीज और ज़बरदस्त बनने वाली रेसिपी। यकीन मानिए आप लोगों ने तो हर तरीके की भाजी खाई होगी और ये चने की भाजी भी बनाई होगी, बट इस मेरे तरीके से बनाइए और मेरी इस रेसिपी को फॉलो करिए, एंड तक वीडियो देखिए। यकीन मानिए आप लोग ढाबा, रेस्टोरेंट सारी सब्जियों के स्वाद भूल जाएंगे, इतनी टेस्टी बनती है। मैंने चलिए शुरू करते हैं। तो मैंने एक से डेढ़ इंच अदरक का टुकड़ा लिया है जो उसे काट लिया है। पाँच से छः है मेरी हरी मिर्च है, दो मीडियम साइज़ का टमाटर है, दस से बारह लहसुन की कलियाँ जो बारीक काट लिया है मैंने। और इस भाजी को मैंने रात में डंठल तोड़कर तैयार करके रख लिया था और पाँच से छः पानी में इसको वॉश कर लेंगे। ज़्यादा अच्छे से धोते हैं, इसमें कंकड़ मिट्टी जो किरकिरापन होता है वो निकल जाता है। तो इसे अच्छे तरीके से वॉश कर लिया था और हम इसको सारे इंग्रेडिएंट्स इसमें जितने टमाटर, प्याज सॉरी टमाटर, लहसुन, मिर्ची सारी चीज़ें डाल लेंगे हम, अदरक वगैरह। और इसको एक सीटी लगाने तक में हम इसको गलाएंगे, ज़्यादा नहीं गलाना है और पानी हमें एक गिलास करीब डालना है। जितनी भाजी हो उस हिसाब से हम पानी डाल सकते हैं अपना मेज़रमेंट के हिसाब से। तो मैंने एक गिलास करीब इसमें पानी डाला है, ज़्यादा नहीं डालना और ना ही ज़्यादा इसको गलाना है। एक सीटी आते तक इसको हम पकाएंगे। तो इसे थोड़ा सा हम नमक डाल देंगे, इसमें थोड़ा सा टेस्ट आ जाएगा, भाजी गलने में भी सहायक होगी। तो इसको मैं लगा दूंगी एक सीटी के लिए। देखिए हमारी एक सीटी हो ही गई है, हमने गैस जला दिया है। हल्की गलाना है, ज़्यादा नहीं। देखिए एक हो भी गई हमारी भाजी, ज़्यादा नहीं गली, आप देख सकते हैं गाइस। इस तरीके से हमारी भाजी पकी है। अब इसे हम एक थाल में निकाल लेंगे। थाली में निकाल के इसको थोड़ा ठंडा होने देंगे। फिर इसको आप, आप चाहें तो इसे खड़ी भी छौंक सकते हैं और मिक्सर ग्राइंड में भी ग्राइंड कर सकते हैं। तो मैंने इसको पीस के बनाया है। अधिकतर मैं पीस कर ही बनाती हूँ क्योंकि मुझे पीसी हुई ज़्यादा पसंद है। खड़ी भाजी तो बनती ही, आप चाहें तो दोनों तरीके से बन सकती है भाजी। तो इसे हम ठंडी हो जाएगी, अब हम इसको मिक्सर जार में डाल लेंगे और स्मूथ पेस्ट इसका बना लेंगे अच्छी तरीके से। देखिए सारी भाजी इस तरीके से हमारी बनी है। और इसका पानी जो है ना वो हमें वेस्ट नहीं करना, उसका हम आगे यूज करेंगे, हम आगे बताएंगे उसको किस तरीके से यूज करना है। तो सबसे पहले तो मेरी वीडियो में अगर नहीं है, मेरे चैनल में अगर नए हैं गाइस, तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि अगली वीडियो आपको देखने मिले। तो ये, ये जो मैंने कढ़ाई ली है लोहे की है, इसमें लोहे की कढ़ाई में ना इतना स्वाद बढ़ जाता है, चार गुना टेस्ट इसका बढ़ जाता है। और इसमें सरसों के तेल में या रिफाइंड, रिफाइंड ऑयल कोई भी तेल में आप इसको तड़का मार सकते हैं। तो मैंने लिए हींग पाउडर, लाल सूखी मिर्च, लहसुन है दस से बारह और थोड़ा सा आटा लिया है। इसकी ख़ास बात यही है कि इसको आटे से बनाया जाता है, इसमें उड़द दाल भी डाल सकते हैं छौंका के लिए। मैंने पहले लहसुन डाल लिया है, लहसुन को थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने देंगे, फिर उसमें हींग डाल देंगे।
लोहे की कढ़ाई में ही बनाएँ, इस बात को याद रखिए गाइस, तो काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। थोड़ा सा जीरा डालेंगे टेस्ट के लिए। लहसुन हो रही है, देखो हमारी मिर्ची तो अब हम मिर्ची डाल देंगे। मिर्ची पहले नहीं डालेंगे क्योंकि वो जलने लगती है, तो मिर्ची हमने डाल दिया है। अब इसमें डाल देंगे आटा, इमीडिएटली आटा डालेंगे और इसे बिल्कुल धीमी आंच में चलाते रहेंगे ताकि हमारा आटा जले नहीं। आटा अगर छोड़ देंगे हमने चलाना तो आटा जल भी सकता है। तो देख सकते हैं आप इस तरीके से थोड़ा सा क्रीमी क्रीमी एकदम कलर आ रहा है हमारे आटे में, तो वो हो चुका है। देखिए हो गया हमारा आटा, इसका कलर चेंज हो गया है और काफ़ी बबल्स आ रहे हैं। तो इस भाजी को हमें जो स्मूथ पेस्ट बनाया था हमने, सारी भाजी को इसमें डाल देंगे और इसको हम कंटिन्यू चलाएंगे। अभी कुछ देर दस से बारह सेकंड थोड़ा सा हमें इसे चलाते रहना है ताकि ये कढ़ाई में लगे नहीं। इसको चलाते रहेंगे। तो यकीन मानिए ढाबा और रेस्टोरेंट सारी सब्जियां फेल है स्वाद के आगे। आप एक बार तो बनाकर देखिए इस रेसिपी को। देखिए सारा तेल छोड़ रहा है, भाजी ने सारे तेल को रिलीज़ कर दिया है। तो देखिए हमारी कढ़ाई थोड़ी अच्छी तरीके भुन गई है। इस भाजी को जितना ही भुनेंगे ना उतना ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो हमें अभी और भुनना है। तो हमने जो पानी छोड़ा था कुकर में भाजी का, उसको मैंने जार में डाल करके घोल कर डाल दिया है। तो भाजी भी हो रही है और हमारी भाजी को अब ढककर हम करीब दस मिनट और भुनेंगे। धीमी आंच में रख देंगे और लगातार इसको ढक कर खोल कर चलाते रहेंगे। जितना हमने नमक डाला तो उससे आप डालेंगे, क्योंकि हमने पहले भी नमक डाला था तो उस हिसाब से नमक डालेंगे, ज़्यादा तेज़ ना हो। तो अभी नमक हमने और डाल दिया है थोड़ा सा। अब इसको हम चलाते रहेंगे और धीमी आंच में पकते रहेंगे। तो ये भाजी को हमें चलाना है बार बार, थोड़ा सा ढक देंगे। अब देखते हैं, देख सकते हैं आप लोग भाजी की खुशबू इतनी अच्छी आ रही है मुझे तो। आप लोग भी बना कर देखिए, आप लोगों को बहुत अच्छी। और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर दें, एक कमेंट कर दें। कमेंट बॉक्स में बताएं आप किस तरीके से भाजी की बनाना पसंद करते हैं। तो मैं ज़रूर आप लोगों को वीडियो का जवाब, वो सॉरी कमेंट का जवाब दूंगी। मुझे अच्छा लगेगा आप लोग लाइक करेंगे मेरी वीडियो को तो सब्सक्राइब कर दें। देख सकते हैं आप मेरी भाजी किस तरीके की बनी है। इसे सर्विंग बाउल में मैं ट्रांसफ़र कर दे रही हूँ। और चलिए अब हम अगला तड़का लगाते हैं। गाइस इसमें सरसों के तेल में मैंने और लहसुन डाला है, देख सकते हैं आप मैंने कितना लहसुन डाला है। दो तीन मैंने खड़ी मिर्च डाल दिया है और तुरंत ही मैं डाल दूँगी तिल और इसमें तड़का लगा दिया। सफ़ेद तिल डाला है, आप चाहे तो घर के लिए बना रहे हैं तो इसमें डबल तड़का लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, बट मैंने लगाया है। मैं वीडियो बना रही हूँ तो दिखा, वीडियो में तो बनाना ही पड़ता है। चलिए अच्छी लगे लाइक कर दे मेरी वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।